नमस्कार, ज्योतिष ज़रा हट के देख रहे हैं आप लोग, मैं हूं आपके साथ आपका Astrofriend. आज बताएंगे हम कि मेष, वृषभ, मिथुन और कर्क वालों के लिए सितंबर का महीना कैसा बीतने वाला है। सितंबर महीने में मेष, वृषभ, मिथुन और कर्क वाले क्या कुछ प्राप्त करेंगे, सितंबर का महीना आपके लिए कितना फलदायी होगा, सितंबर का महीना क्या उपाय करके, क्या प्रयोग करके अपने फेवर में थोड़ा बहुत किया जा सकता है। पहले 1 सितंबर को सूर्योदय के समय ग्रहीय स्थिति पर हम चर्चा करते हैं। जब सूर्योदय होगा तो उस दौरान सूर्य और मंगल लग्न में होंगे, सिंह लग्न में सूर्योदय होगा 1 सितंबर को। बुध शुक्र एक साथ कन्या राशि में होंगे, वृश्चिक में केतु रहेगा, मंग-, शनि और प्लूटो MAKAR में रहेंगे, बृहस्पति नेपच्यून KUMBH में रहेंगे, राहु वृषभ में रहेगा और चंद्रमा मिथुन में रहेंगे। ये तो स्थिति रहेगी राज ग्रहों की। मृगशिरा नक्षत्र में मिथुन का चंद्रमा चतुर्थ चरण में संचरण कर रहा होगा। तो अब इसके आधार पर आपके जो फलित आपको जो मिलने वाला है, अब बताते हैं कि क्या-क्या आपको फल मिलेगा, कैसे कैसे समझने की आवश्यकता है। तो देखिए और इसको समझिए और इसको अपने हिसाब से करने का प्रयास करिए। मेष राशि, शिक्षा के क्षेत्र में सूर्य पंचम में पंचमेश होकर के बैठे हैं, सब कुछ बहुत सकारात्मक रहेगा, स्पेशली 15 तक। उसके बाद थोड़ी बहुत उठापटक दिखाई दे सकती है जब कन्या में प्रवेश होगा। व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में बड़े निर्णय लिए जाएंगे, रुके काम बनने ही बनने हैं। 5, 9, 22, 28 और छब-, 26 को भी बड़े फैसले लिए जा सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर मेष राशि सितंबर 2021 16 से 22 के बीच में नौकरी में परिवर्तन है। किसी अपने के कारण कुछ परेशानियां बढ़ सकती हैं। सरकारी क्षेत्र मेष राशि थोड़ा बहुत उठापटक 12, 19 और 27 को हो सकता है। बाकी समय आपका काम चलता रहेगा, बॉस प्रसन्न रहेंगे। मैरिड लाइफ, यहाँ पर देखा जाए तो बृहस्पति वक्री होकर के मार्गी हो जाएंगे बीच में 14 के आसपास में, तो 14 तक संभालिएगा मैरिड लाइफ, उसके बाद कोई विशेष दिक्कत नहीं आएगी। बृहस्पति चूंकि आपका भाग्येश है, भाग्य का स्वामी है, नाइन्थ हाउस का स्वामी है, और शुक्र भी नीच के स्थान से हट चुके होंगे छः सात के बाद, तो यहाँ से भी आपको सहूलियत मिल जाएगी। सातवें में आ जाएंगे, तुला में ही आ जाएंगे, तो मैरिड लाइफ ठीक ठीक रहेगा। शुरुआत में एक सप्ताह संभाल दीजिएगा बस। लव लाइफ मेष राशि, यहाँ पर उठापटक बढ़ेगा, आपका सोचा बहुत ज़्यादा नहीं हो रहा है। तो लव लाइफ को लेकर के हम आपको आगाह कर रहे हैं कि सूर्य मंगल की युति है सिंह राशि में, तो जितना संभल सकते हैं, जितना संभाल सकते हैं, उतना ही आपके लिए बेहतर रहेगा। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो बैक की प्रॉब्लम रहेगी, किडनी और आँख से संबंधित समस्या, पेट से बहुत परेशान रहेंगे क्योंकि सूर्य आपके पंचम में ही है। अट्ठारह उन्नीस के बाद स्वास्थ्य में सुधार होना शुरू होगा। प्रयोग क्या करना है मेष वालों को, थोड़ा इंतज़ार करें। वृषभ की चर्चा करते हैं। वृषभ राशि वालों को सितंबर 2021 क्या सौगात लेकर आया है। वृषभ वालों के लिए देखिए, अगर विचार किया जाए तो अभी आपके राशि में राहु का संचरण बदस्तूर चल रहा है। जब सूर्योदय हुआ है तो आपके पंचम भाव में सूर्योदय हुआ है, पंचम भाव से सूर्योदय हुआ है। द्वितीय में चंद्रमा का संचरण है इस मासिक राशिफल में, तो द्वितीयस्थ चंद्रमा कुटुंब से संबंध रखता है, धन से संबंध रखता है, वाणी से संबंध रखता है, आपके नेत्रों से संबंध रखता है, आपके सुख से संबंध रखता है, आपके पराक्रम भाव के स्वामी के रूप में पराक्रम से संबंध रखता है। तो सबसे पहले बताते हैं शिक्षा। पढ़ाई के मामले में बुध चूँकि उच्च के चल रहे हैं तो बहुत स्मूथ शिक्षा चलेगी, कोई रुकावट नहीं है। शिक्षा का क्षेत्र आपके लिए कई रास्ते खोल रहा है, अवसर अच्छे मिलेंगे। व्यापार थोड़ा सा रुकेगा, बिजनेस में ओवर स्मार्टनेस भारी पड़ेगा। दस, चौदह, बाईस और अट्ठाईस सितंबर खतरनाक है। बिजनेस को लेके बड़े रिस्क टालने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर, यहाँ मामला आपके हाथ में है, जो आप सोचेंगे, विचार करेंगे, उसके अनुसार मिलने लग जाएगा, चीज़ें आपके अनुसार होने लग जाएंगी। ख़ास तौर पर प्राइवेट सेक्टर में नई नौकरी की जो संभावना है वो पाँच, नौ, बाईस, उनतीस इस बीच में प्राइवेट सेक्टर वाले प्रयास करेंगे, सफलता जरूर मिलेगी। गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब करते हैं तो थोड़ा बहुत उठापटक शुरुआत में होगा, मतलब लगभग मान के चलें सात तारीख आते आते प्रमोशन हो सकता है। बाईस तारीख के बाद यात्राएं हैं, बॉस के साथ लय बना रहेगा।
दाम्पत्य जीवन वृषभ राशि बहुत अच्छा नहीं है, यहाँ स्थितियां आपके हाथ से बाहर जा रही हैं, संभलना होगा। राहु केतु का प्रभाव तो दिखेगा ही दिखेगा, और शुक्र भी आपकी राशि का स्वामी शुरुआत में नीच का रहेगा, इसके बाद तुला में आ जाएगा, आपके छठे भाव में जाएगा, तो आपके द्वारा ही कुछ गलत निर्णय मैरिड लाइफ को परेशान करेंगे। ध्यान दीजिएगा, तेरह और अट्ठारह के बीच में कुछ अनहोनी हो सकती है। लव लाइफ की स्थिति बहुत बैलेंस है, सुधार हो रहा है, लव लाइफ में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी, स्मूथ रहेगा। कोई नए प्रपोजल भी मिल सकते हैं, खासतौर पे वृषभ राशि की लड़कियों को। अंतरंगता बढ़ेगी, क्लोजनेस बढ़ेगा बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड के बीच में। हो सकता है कि आप अंतिम चरमोत्कर्ष पर भी जाएं, अर्थात सब कुछ प्राप्त करें। स्वास्थ्य के मामले में माइग्रेन बहुत परेशान करेगा, डाइजेशन की दिक्कत, उल्टे पांव में चोट की संभावना तेरह सितंबर को संभव है। मिथुन राशि, शिक्षा के लिए बहुत अनुकूलता रहेगी, पढ़ाई अच्छी करेंगे, रुकावट दूर होगा। चौदह, उन्नीस और बाईस तारीख में एजुकेशन लोन आदि के लिए प्रयास करेंगे, सफलता मिलेगी। व्यापार थोड़ा सा रुक रहा है, बिजनेस की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है, बड़े रिस्क टालने पड़ेंगे, स्पेशली ग्यारह, उन्नीस और छब्बीस तारीख। प्राइवेट सेक्टर बहुत अच्छा रहेगा, प्रमोशन होगा, नई नौकरी की संभावना है, पुरानी समस्याओं से बाहर निकलेंगे। और सबसे बड़ी चीज़ प्राइवेट सेक्टर वालों को बाहर से कुछ विशेष लाभ होगा। सरकारी क्षेत्र में तनाव खत्म हो गया, छः तारीख के बाद सब कुछ बहुत सामान्य होगा, बॉस प्रसन्न रहेंगे। मकान का सुख अट्ठारह, बाईस, छब्बीस तारीख। दाम्पत्य जीवन उठापटक वाला है, स्थिति आपके पक्ष में नहीं है, परेशानियां बढ़ सकती हैं, सोच समझ कर निर्णय लीजिएगा, खास तौर पर उन्नीस तारीख, चौबीस तारीख और अट्ठाईस तारीख। लव लाइफ में सुधार हो रहा है, छः तारीख के बाद सुधार ज़्यादा हो जाएगा, परेशानियों से बाहर निकलेंगे और रिश्ते की बात हो सकती है पंद्रह, बाईस, उनतीस तारीख। स्वास्थ्य, कमर दर्द, छाती में दर्द, किडनी, बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। उपाय बताएंगे हम। कर्क की चर्चा सितंबर 2021 कर्क वालों के लिए क्या फल देगा। शिक्षा के मामले में देखा जाए तो बाहर जाकर शिक्षा कहीं ग्रहण कर सकते हैं, नई जगह एडमिशन हो सकता है। पाँच, नौ, बाईस तारीख। बारहवें घर का चंद्रमा है कर्क वालों के, अर्थात मिथुन राशि का चंद्रमा है, तो ये आपके लिए बहुत बेहतर रहेगा। बाहरी लोगों का खूब साथ मिलेगा। व्यापार, यहाँ रुकावट आएगी। दस तारीख, चौदह तारीख, अट्ठारह तारीख, रिस्क नहीं लेना है। प्राइवेट सेक्टर बहुत अनुकूल रहेगा, लाभ के बड़े अवसर देगा। पाँच, नौ, छब्बीस तारीख। प्राइवेट सेक्टर में वाहन का सुख भी अट्ठारह बाईस के बीच में मिल सकता है। सरकारी क्षेत्र मुश्किल पैदा कर रहा है, कोई षड्यंत्र आपके विरुद्ध होगा, स्पेशली सात सितंबर, बारह सितंबर, उन्नीस सितंबर बहुत सावधान रहिए। दाम्पत्य जीवन सावधानी के साथ कदम बढ़ाएंगे, सब कुछ बहुत सहूलियत में रहेगा, कुछ बिखरने वाला नहीं है, परेशान मत रहिएगा। लव लाइफ अनुकूलता दे रहा है, परेशानियों से बाहर निकल रहे हैं, अवसर अच्छे मिलेंगे, नए प्रपोजल मिल सकते हैं। स्वास्थ्य में सांस की दिक्कत, कमर दर्द, पेट दर्द की शिकायत रहेगी। मेष, वृषभ, मिथुन, कर्क वाले सितंबर महीने को बेहतर करने के लिए प्रयोग क्या करना चाहिए? प्रातःकाल उठ के उठते ही मैं मंगल और सूर्य को पकड़ रहा हूँ, जो सिंहस्थ हैं सितंबर महीने में, जो लग्न के स्वामी हैं, सिंह लग्न में सितंबर महीने का उदय होता है। तो प्रातः स्नान के बाद जो अपनी दैनिक क्रिया है, जो आप पूजा पाठ करते हैं, वो आप करते रहिएगा। मेरी तरफ से तीन बार बजरंग बाण का पाठ कर लीजिएगा, बस प्रातः स्नान के बाद। कहीं होटल में है, बाहर है तो भी कर लीजिएगा, बस इतना करिए। आप चार राशियों के लिए सब कुछ बहुत सकारात्मक रहेगा। Thank you आपके इस प्यार के लिए। मुलाकात करेंगे हम आपसे ग़ाज़ियाबाद में अभी हैं लगातार तीस अगस्त तक, अगर मिलना चाहें, और उसके बाद मुलाकात पटना, रांची, कलकत्ता, लखनऊ। धन्यवाद, नमस्कार, श्री राधे।